कि नमस्कार दोस्तों मैं हूं अन्मिंदर और मेरे चैनल अभी स्वीक्स पे आप सभी लोगों को बहुत स्वागत है कि दोस्तों आज मैं आपको एक बात बताना साहते हुए केजरिवाल ने शराब नीती पे एक किताब लिखी थी सवराज उसमें बताया गया था कि शराब की दुकानों के लिए निताओं की सिफारिश पर अधिकारी रिश्वत लेकर के लैंसेंस देते हैं इससे पारिवारिक जीवन तबाह होता है लोगों से कोई पूस्ता नहीं है क शराब की दुकान खुलनी चाहिए और नहीं और इसी में अनोंने एक सुझाव भी दिया था कि शराब की दुकान खुलने का लैसन्स तभी दिया जाणा चाहिए जब ग्राम सबा में मौजूद 90 lender माहिलाओं की मंदूरी वो। बहमंध नहीं होने पे, यानि कि महिलाओं दोस्तों, अब मैं आती हूँ मेन बात पे, इन दिनों अन्ना हजारे केजरिवाल से बेहन नराज हैं, उन्होंने एक चिटी लिखी है, जो सोचल मेडिया पे ट्रेंड कर रही है इस समय, बहुत नराज हैं वो केजरिवाल से, दिल्ली के सेम अर्विन केजरिवाल की नई शरा कई दिनों से दिल्ली सरकार की शराबनीती को ले करके, जो खबरे आ रही हैं, उनसे मैं दुखे, हमें महराष्ट की तरह शराबनीती की उमीद थी, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया, अन्ना आगे लिखते हैं कि सत्ता के लिए पैसे और पैसे के लिए सत्ता के घेरे में फस हैं आप, यह उस पार्टी के अनुरूप नहीं है, जो एक बड़े अंदोलन से उबरी है, आपने अपनी पुस्तक सवराज में बड़ी-बड़ी बाते लिखी, लेकिन आपके आचरन और उसका इतना सभी असर दिखाई नहीं दे रहा है, आपके मुकमंतरी बनने के बार, पहली बार आपको पत्र लिख रहा हूँ, अन्ना ने पत्र में लिखा कि आपकी सरकार लोगों का जीवन बरबात कर रही है, महिलाओं को परभावित करने वाली शराब नीती बनाई गई है, आपके कतनी और करनी में फर्क है, और सरकार को जन्धित में काम करने पे मजबू किसे ऐसा नहीं हुआ, उसके बाद आप मनीज सोधिया और आपके साथियों ने मिल करके पार्टी बनाई, एक एतिहासिक अंदोलन करके जो पार्टी बन गई, वह भी बाकी पार्टीों के रास्ते पे चलने लगी, बेहत दुख का भिशे है, महत्मा कांदी के गाउं के और काम कर रहा हूं, और विरोध में आंदोलन कर रहा हूं, अर्विन केजरिवाल को पुराने दिन याद दिलाते हुए, अर्णा हजारे ने कहा कि आप हमारे गाउं राले गन सिद्धी आ चुके हैं, यहां आपने शराब, बीडी, सिग्रेट पे रोक की, रिशनसा की थी, रा कुछ बातें बहुत इंपोर्टेंट थी, मैं आपको बता दूँ दोस्तों, जहां पे गाउं में जादा शराब बीडी है, वहां की मैलाएं शराब से बहुत परभावित होती हैं, इसी बात का जिक्र उन्होंने किया है, उन्होंने यह कहा कि आपने ग्राम सभा शराब नी के बाद आप अदर्स विचारधरा को भूल गए, दस साल पहले 18 सितंबर 2012 को दिली में टीम अन्ना के मेंबर्स की एक सभा हुई थी, मीटिंग हुई थी, उस वक्त आपने राजनीतिक रास्ता अपनाने की पात रखी थी, लेकिन आप भूल गए कि राजनीतिक पार्टी ब अन्ना को देश भर में घूम घूम करके लोग शिक्षन, लोग जाक्रती का काम करना जरूरी था, अगर इस तरह से लोग शिक्षन, लोग जाक्रती पे काम किया जाता, तो देश कहीं पर भी शराब की ऐसी गलत निती नहीं बनती देश में, बहुत वो एक तरह से हताश हैं खेजरिवाल से उन्होंने बहुत सारी बाते लिखी है अन्ना के लिए और उनको काफी एक तरह से कहना जाए कि फटकार लगाई है उन्होंने उन्होंने जो तीन बड़ी बाते कही है वो यह है कि लोग सत्ता के लिए पैसे और पैसे के लिए सत्ता के घेरे में फस चुके हैं अपने सब, जो पुष्तक है केजरी वाल की, उसके लिए उन्हों डीखा है कि जो आपने लिखा, उस पे आपने अपना आजरन नहीं बता यानि कि जो आपने लिखा जो आपने कहा उसको आपने किया नहीं आपकी सरकार लोगों का जीवन बढ़वाद करें यह उनके जो पत्र है उसका लब बढ़वाब है लंबा चड़ा पत्र है उसमें काफी दुनाने शुजाब भी दिये हैं कि 90% महिलाओं की मंजूरी अगर न एक और बात है खास यह उनका पत्र उस समय आता है जब मने शिशो दिया किया उन पे जीर जाने की तर्वार लटकी हुई है और आज उनके लॉकर वगारा भी खंगाले हैं तेन में उस समय अधना काजय लेटर आना काफी मत्पून है और जहां तक समझा जा रहा है इसको केजरीवाल अगर काईदे से टैकल नहीं करेंगे तो उनके जो लोग हैं उनसे जवाब मांगेंगे दोस्तों आपको मेरा जी कंटेंट कैसा लगा मुझे आप जरूर बताईएगा क्योंकि इस तमें जो शराब नीती है उसी को लेकर के अकेजरीवाल की सरकार पे बनी हुई है उनके मंत्रियों पे बनी हुई है मनिश्री सोधिया पे बनी हुई है आप अपनी राय जरूर दीजेगा एक और बात अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आये हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करें लाइक का बटन जरूर दबाएं और अगर और भी अच्छी लगे ये वीडियो तो आप अपने दोस्तों में भी इसी शेयर कर सकते हैं फिला लितने ही दोस्तों आप अपना और उपनों का क्याल लखिए जै हिन जै भारत